Well hi let's go for glory let's go for the glory inspiring the world as we are. ये जो गाना मैंने गाया अभी अभी, जिन जिन लोगों ने ये सुन रखा है उन लोगों की तरफ से मेरे को दस दस रुपए की बर्थडे पार्टी, ठीक है, वेरी गुड। और जिन्होंने नहीं सुना उनको मैं बताऊंगा आगे जाके ये कौन सा गाना है। फिलहाल मतलब आज करते हैं डिस्कशन बहुत भयंकर वाला, ठीक है। cricket worldcup 2000 नंबर 23 का गाना आया है, ऑफिशियल सॉन्ग, प्रीतम ने कंपोज किया है और दुनिया भर के सिंगर्स ने गाया है, ठीक है। नकाश अजीज, श्री राम, अमित मिश्रा, जोनिता गांधी, अकाशा चरण जिन्होंने रैप किया है इस गाने में, सावेरी वर्मा जी ने इस गाने को लिखा है और पसंद नहीं आया लोगों को। क्या खराबी है इस गाने में? क्या इस गाने में कैची लाइन नहीं है कोई? बिल्कुल है। क्या मतलब क्या इस गाने के लिरिक्स में वो बात नहीं है, वो जोश नहीं है? बिल्कुल है। क्या इस गाने की सिंगिंग खराब है? बिल्कुल है। आई I mean mean, नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो दिक्कत क्या है फिर, कहाँ कीड़ा काट रहा है? Despite having a catchy composition, despite having a catchy phrase जो आपके दिमाग में तुरंत बैठ जाए, डिस्पाइट हैविंग दैट एनर्जी, ये गाना क्यों कनेक्ट नहीं कर पाया ऑडियंस के? वेल ऑनेस्टली बताऊँ तो मुझे भी उतना कुछ खास लगा नहीं कि मतलब बहुत ज़्यादा ही तगड़ा गाना बना दिया ये। It's a good song as a song, but world cup लायक गाना, it sounds more like a jingle than a world cup song. किसी प्रोडक्ट का ऐड लग रहा है ये गाना मुझे। या तो इन्होंने जो गाने की वीडियो बना के नास मारा, कोई cricket से रिलेटेड कुछ चीज़ नहीं डाली वीडियो में, पूरी वीडियो में एक स्पोर्ट पर्सन ही दिखा देते। भाई यूट्यूबर क्या कर रहे हैं एक तो ये बताओ मुझे, उसमें ट्रेन में क्यों है ये लोग? ट्रेन से क्या लेना देना? इंडिया का ट्रेन में ही है क्या इंडिया है क्या है? और ट्रेन भी इंडिया की नहीं दिखाई है, पता नहीं कहाँ की ट्रेन है। क्या रिप्रेजेंट किया है मेरे को नहीं समझ में आया, बट जो बनाया है वो अजीब बनाया है, कनेक्शन नहीं है। अगर हम कंपेयर करें पुराने गानों के हिसाब से, इंडिया वाले को ही ले लेते हैं, जो था अपना ये दे घुमा के गाना जो था, शंकर एहसान लॉय ने जो बनाया था, it connected. And why it connected? एक मेजर रीजन ये है कि उस गाने को cricket की चीज़ों के साथ एसोसिएट किया गया था। उस गाने में दे घुमा के घुमा के cricket वाली बात है, ठीक है। और सीन्स जो दिखाए हैं वीडियो में वो भी cricket से रिलेटेड है, मतलब स्टेडियम वेडियम फुल फ्लैशबैक मोमेंट्स दिखाए गए हैं cricket के, ये सब है उस वीडियो में। इस वाले में नहीं है, इस वाले में बस ये दिल जश्न जश्न बोले,
अपनी टीमों की जर्सी पहन के रेडी।
cricket वाला क्या है इसमें, यही तो नहीं है ना। गाने में cricket नहीं है, गाने में एनर्जी है, सब कुछ है, पर cricket नहीं है गाने में। जिसके लिए बनाया है वही चीज़ नहीं है गाने में बस। बट ये गाना, इसका जो कैच फ्रेज है दिल जश्न जश्न बोले, ये चीज़ जो है अगर वो ये लोग टीवी में चलाते रहे, हर मैच के बीच में, हर एड के बीच में ये लोग चलाते रहे, तो मे बी इन दी एंड हमारे दिमाग में बैठ जाए और हम आज से पाँच साल बाद ये बोलें कि भाई क्या गाना था यार, वो तो बढ़िया बनाया था, हम तो फालतू में ही मुंह नोचे ले रहे थे प्रीतम का। और मे बी लोगों को ना पसंद आने का रीज़न ये भी हो सकता है कि वो जो है तो नई चीज़ एक्सेप्ट करने में थोड़ा टाइम लेते हैं कि भाई पुरानी ही अच्छी थी, तुमने ये क्या बना दिया, पुरानी तो बहुत ही अच्छी थी। वैसा नहीं लग रहा बिल्कुल भी ना, दे घुमा के नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे ले घुमा के है।
देव घुमा के शॉट वो नहीं है यहाँ पे तो लोगों को गलत लग रहा होगा। बट जो भी है, ये लोगों का अपना अपना पर्सनल वो है। बाकी मेरे को ऐसा लग रहा है कि इस गाने में पोटेंशियल तो है। इससे पहले जो तीन गाने आए हैं 2007, 2011 और 2015 का गाना जो था, उसके मुकाबले देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं कमज़ोर रह गया ये गाना। और 2018 में तो गाना ही नहीं था मेरे ख्याल से, था क्या? और 2015 वाला जो गाना था भाई साहब, वो था गाना तो। सी हम इसको अगर उठाएँ एज एन एग्जाम्पल 2015 वाले को, वीडियो देखें आप, सिर्फ ग्राफिक्स है, लेकिन cricket के ग्राफिक्स है ना, स्पोर्ट वाली कोई बात है। और जब वो ड्रॉप आता है, tell me you got the, you see a slow motion shot by that graphical batsman, वो चीज़ कनेक्ट कर जाती है, वो चीज़ गूजबम्स दे देती है कि ओए होए होए क्या मतलब ड्रॉप के साथ जो सीन हम देख रहे हैं वो कितना सही कनेक्ट, कनेक्शन बैठ रहा है एक। और cricket घुसाया है गाने में, भले ही इन्होंने वो नहीं डाला tell me you got the power I say no, catch phrase है, इसमें cricket कहाँ है आप बोलोगे, बट गाने में cricket है, cricket कमेंट्री डाली गई है गाने में, वो खुद में एक लिरिक है, गाने का पार्ट है वो, that बिल्ड्स अप कि ये हाँ cricket गाना है। और कैच फ्रेज जो है उसमें cricket नहीं है तो कोई मतलब वो नहीं बनता, क्योंकि ये पूरा गाना ही कैची है, पूरा का पूरा गाना कैची है। Arrangement, composition, singing, it's a brilliant package of a world cup song. ये तो मैं डाउनलोड करके सुनता हूँ सही बताऊँ तो। और 2007 वाला भी कुछ ऐसे ही था, एनर्जेटिक सा था कुछ, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। इससे पहले वाले जो थे 2003 वाला, 3 वाला तो मुझे नहीं याद कैसा था, बट 2000 जो 99 वाला WORLD CUP था उसमें केके ने जो गाया था जोश ऑफ इंडिया वाला गाना, वो भी था, उसमें जोश था, उसमें अपने टाइम के हिसाब से अगर देखा जाए तो it was a very connecting song कि ऑडियंस को एक मतलब पेट्रियाटिक फीलिंग जो ले आती है ना कि हाँ भैया इंडिया को जिताना ही जिताना है, अब वो वाला है उसमें यार, वो दम है वो उस गाने में, ये इसमें नहीं नजर आ रहा। You can only feel bad for the creators जिन्होंने बनाया है ये गाना। मेरे को नहीं लगता कि उनके पास भी क्लियर वजह है कि ये गाना क्यों हेट किया जा रहा है ऑडियंस द्वारा, क्योंकि सब कुछ तो अच्छा है इस गाने में, सब कुछ ही अच्छा है, बस कनेक्शन नहीं बन, बन पाया ऑडियंस से। मैंने तो एक वजह निकाल दी कि हाँ cricket का कुछ पार्ट नहीं है गाने में, वीडियो गड़बड़ बना रही है कुछ, वीडियो में कोई कनेक्शन नहीं बैठ रहा, हो सकता है यही चीज़ें हों जो ऑडियंस हेट कर रही हो। बट अदरवाइज मैं अगर एज एन ऑडियो देखूं तो it's a very good song, but connection वाली बात है, कनेक्शन नहीं बैठ पाया, एक WORLD CUP वाली थीम पे बैठ नहीं पाया ये गाना। बैठ गया है बट दोनों पिछवाड़े ज़मीन पे नहीं लगे हैं। तो इस गाने को लेके अगर मैं रैंक करूँ सारे गानों को मिला के, तो मेरे हिसाब से नंबर वन गाना 2015 वाला WORLD CUP का ही होगा, और 2011 का सेकेंड नंबर पे, 2007 का थर्ड पे, नहीं थर्ड पे आई थिंक ये वाला 2023 वाला अच्छा लग रहा है, थर्ड पे डाल देते हैं इसको, 2007 वाला फोर्थ पे डाल देते हैं, देन फिफ्थ पे निन्यानवे वाला, 2007 वाला लास्ट पे डालते हैं, निन्यानवे वाला फोर्थ पे डाल देते हैं, ऐसा कुछ मतलब रैंकिंग होगी। कुल मिला के बात यह कि 2015 वाला WORLD CUP SONG जो है वो मेरे लिए it was the number one song of a cricket world cup, क्योंकि वो गाना है जो मैं फीफा के गानों से कंपेयर करके कह सकता हूँ कि हाँ ये गाना टक्कर दे रहा है इन गानों को, इस गाने में वो एनर्जी है, वो बात है। लेकिन एक और गाना जो आई थिंक एसोसिएट किया गया था WORLD CUP के लिए ही, बट ऑफिशियल नहीं हो पाया, it was composed by Sonu Nigam ji and it was sung by Sonu Nigam and written by Sonu Nigam and it was an English song जो उन्होंने 2011 की ओपनिंग सेरेमनी में ढाका में परफॉर्म भी किया था। इट्स द सॉन्ग जो मैंने इंट्रो में गाया, let's go for glory.
Let's go for glory.
Unfurling the pride.
जिन लोगों ने सुना ये गाना वो जानते हैं कि कितना अंडररेटेड गाना है ये, कितना अंडररेटेड गाना है, specially as a world cup song, specially as a sports song, specially as a inspiring song. ये कितना फिट बैठता एक WORLD CUP के गाने के लिए, वो यूज ही नहीं किया किसी भी WORLD CUP में, वो किसी भी स्पोर्ट्स के लिए वो यूज ही नहीं किया गया गाना। कितना तगड़ा गाना है ये गाना, सच में इतना इंस्पायरिंग है कि मतलब अफ्रीका के बतख भी अगर इस गाने को सुन लेना, वो हेलमेट वेलमेट लेके आ जाए कि भैया हमें भी खिलाओ गाना, जोश आ गया एकदम से बहुत ज़्यादा। Bad luck for this song but feels bad यार, इतना अच्छा गाना वेस्ट जा रहा है। आप लोग सुनना अगर नहीं सुना है आप लोगों ने, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा मैं इस गाने का। और 2023 के WORLD CUP की अगर मैं बात करूं तो एक गाना जो है वो एडिडास वालों ने, जिनकी स्पॉन्सरशिप है इंडिया की किट के साथ, उन लोगों ने एक ऑफिशियल सॉन्ग बनाया है WORLD CUP का। वो गाना रफ्तार ने गाया है, रैप किया है उस गाने में। वो गाना sounds better, it connects, it has that power, it has that as a WORLD CUP song, as an inspiring song, it fits.
जो जीने ना दे वो सपना टीम का ड्रीम है।
इस गाने के सामने ना जो एडिडास वाला गाना है, इसके सामने दिल जश्न बोले थोड़ा कमज़ोर सा लगता है। जो जज्बा है ना वो एडिडास वाले गाने में है, इसमें नज़र नहीं आ रहा है वो दिल जश्न बोले में, इसमें जश्न नज़र आ रहा है बस। दिल जश्न बोले हैं बस, जी-, जीते थोड़ी है WORLD CUP, बस जश्न बोल रहे हैं, बस मजा आ रहा है। तो ये वीडियो मैंने बना दी, बहुत दिनों से टॉपिक मेरे दिमाग में घूम रहा था और आप सोच रहे हो कि मैं वीडियोस क्यों नहीं ला रहा हूँ आजकल, पता लग जाएगा यार कुछ दिनों में, मैं कहीं ना कहीं घुसा हुआ हूँ किसी चीज़ में, और तो जब वो चीज़ आ जाएगी आप लोग खुद जान जाओगे। और सह लो यार, मैं भी सही रहा हूँ, ठीक है। तो यही है जो है, और क्या, बाय। ओ।